हलो फ्रेंड्स मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल स्सी सोल्यूशन्स विद अनुच अभी जो स्सीजीडी का चोबिस फरवरी का शिफ्ट थर्डगा पर हुआ था उसके जिके कोशन्स थे देखो पहला कोशन क्या था पहला कोशन का निमन में से कौन से देश 2018 में एशियाई खेलो की मुझबानी करेगा तो जो 2018 में एशियाई खेल हुए थे वो कहां पर हुए थे इंडोनेशिया में ये क्या होता है हर च्यार साल में एक बार होते हैं ठीक है पहले हुए 2018 में अब होने थे 2022 में लेकिन 2022 की जगह कब हुए 2023 में तो अगर आपसे पुछा जाए कि 2026 में मतलब अगले का आओंगे तो अगले होंगे जापान में अगले का आओंगे जापान में 2018 के एशियाई खेलों का आयोजन जो है इंडोनेशिया में किया गया इसे जकारता पालंबाग 2018 के रूप में भी जाना जाता है इस साल बहु खेल कार्यकरम का अठारमा वर्ष को चिनित किया गया था मतलब ये 18 एडिशन था 19 एडिशन कब होना था 2022 में होना था लेकिन 2023 में हुआ चाइना में वो अगर 20 एडिशन पूछा जाए जोगी 2026 में होगा वो कहां पे होगा जापान में ठीक है उसके बाद अग पुषकर मेले को पुषकर उट मेला या स्थानिय रूप से कार्तिक मेले के रूप में भी जाना जाता है यह एक वार्षिक मेला है जिसे कार्तिक मेला या पुषकर नाम से भी जाना जाता है यह आपको ध्यान रखना है ठीक है उसके बाद कुछ important मेले देख लेते हैं अगर आपसे पूछाजाए सोनपूर मेला तो कहाँ पे है सोनपूर बिहार में हैमिस गोमपा मेला लद्दाक कोलकता मेला या कपिल मुनी मेला बिकाने राजस्थान चंदरभाग मेला भुवनेशवर उडिशा और गंगा सागर मेला बंगाल की खाड़ी पस्चिम बंगाल ठीक है भई उसके बाद एक कोशन बहुत असान था ये की चाइना की राजदानी क्या है सब को पता है बीजिंग चाइना ठीक है उसके बाद था कि संपत्ति का अधिकार एक डैश अधिकार है जो संपत्ति का अधिकार है वो क्या है एक कानूनी अधिकार है और जो ये संपत्ति के अधिकार को जो 44th संचोदल अधिनियम था अमेंडमेंट एक था 1978 का उसमें इसको हटा दिया गया था ठीक है कौन सा आर्टिकल था ये 31 अर्टिकल था तो संपत्ति के अधिकार को 44 में संसोदर अनियम के द्वारा हटा दिया गया था इसे डिलीट कर दिया गया था इसे समीदान के भाग 12 के अनुचेद 301 के तहत कानूनी अधिकार बनाया गया है इसलिए वर्तमान में केवल 6 मोलिक अधिकार है ठीक है उसके बाद देखो उसके बाद अगला कोशन था कि कुच्चीपुडी किस स्थान का परसिद निर्त है तो कुच्चीपुडी है आंधर परदेश का देखो बारत नाट्यम तमिलनाडू कुच्चीपुडी आंधर परदेश उडिसा उडिसी मनिपुरी मनिपूर ठीक ह तो राज्जो के विधान मंदलो का गठन अनुचेद 168 जो है उसमें क्या बताया गया है जो राज्जो के विधान सबाव है उनका गठन अगर हम Means बात करें संसद की पार्लमेंट ke तो वह है Article 79 अगर मैं बात करू Steam половी सबाकी तो वह है Article 80 राज्य सभा और लोग सभा अगी बात करें तो वो हार्टिकल 81 ठीक है ये ध्यान रखना है उसके बाद एक कोशन पुछा गया थे कि हरित करांती का संबंद किस फसल से है तो जो हरित करांती है उसका संबंद है गेव फसल से और इसके जनक किसे माना जाता है MS स्वामिनाथन को इसका जनक माना जाता है ठीक है उसके बाद एक कोशन था कि उस्ताद अमजद अली खान किस वाद्ययंतर बजाते हैं तो वो हैं सरोज से रिलेटिड है ठीक है अब कुछ और देख लेते हैं तो सबसे पहला है बासूरी तो बारसूरी के लिए हरी परसाद चोरसिया संतूर के लिए पंडित शिवकुमार शर्मा तबला उस्ताद जाकिर हुसैन सरोद अमजद अली खान शेहनाई बिस्मिल्ला खान सितार पंडित रवी शंकर सारंगी पंडित राम नारायन ठीक है बई उसके बाद रुद्रवीना उस्ताद असद अली खान और एक 183 का जो वर्ल्ड कप का फाइनल मैच कहां हुआ था तो वो हुआ था इंगलेंड में ठीक है ये आप ध्यान रखना है कहां पे हुआ था इंगलेंड में हुआ था एक पूछा गया था कि 2018 में संगीत नाटक अकेडमी अवोर्ड किसे मिला था तो ये मिला था तपन कुमार पतनायक को किसे मिला था तपन कुमार पतनायक भारत नाटम के लिए किसे मिला था रादा श्रीदर कत्थक के लिए इश्रा मोलिक साय के लिए मनिपूरी के लिए अखम लक्षमी देवी कुची पूरी के लिए रामलिंगा शास्त्री ठीक है ये याद रख लेना कुछ नाम ठीक है भई यह कोशन थे जो आए थे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद